आइए आज आपकी मुलाकात करवाते हैं zen technologies से। एंटी ड्रोन सॉल्यूशन देने वाली देश की दिग्गज कंपनी है। अत्याधुनिक मिलिट्री ट्रेनिंग और एंटी ड्रोन सॉल्यूशंस में 30 सालों से कंपनी कार्यरत है। हैदराबाद में आर एन डी यूनिट भी है और यहीं पर प्रोडक्शन भी होता है। 150 से ज़्यादा पेटेंट्स के लिए कंपनी आवेदन कर चुकी है और दुनिया भर में हज़ार से ज़्यादा ट्रेनिंग सिस्टम शिप किए हैं इस कंपनी ने। आइए आपकी मुलाकात करवा रहा हूं मैं कंपनी के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर अशोक अतलूरी साहब हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। उस्मानिया यूनिवर्सिटी से सर ने इकोनॉमिक्स और अकाउंट्स में बैचलर्स की डिग्री हासिल की है। अप्लाइड कंप्यूटर साइंस में पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा भी सर ने किया है। Harvard business school, Stanford, London business school से कई एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम्स भी अशोक सर ने किए हैं। नतीजे रख दूं आपके वीकेंड पर छह, ये जो नतीजा है, नतीजे बेहद दमदार नजर आ रहे हैं और काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस आई है। आय 90% बढ़कर 100 करोड़ पर पहुंची है तीन डिजिट में। कामकाजी मुनाफा एबिटा 250%, 250% बढ़ा है, 42 करोड़ 17 करोड़ से बढ़कर। मार्जिन बत्तीस करोड़ बत्तीस परसेंट से बढ़कर तैंतालीस परसेंट और मुनाफा तीन गुना हुआ है, 10 करोड़ से बढ़कर 31 करोड़। और आज हमने स्टॉक ऑफ द डे में भी इसे सेलेक्ट किया था, 5% के ऊपरी सर्किट पर स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिख रहा है दमदार नतीजे के बाद। अशोक सर बहुत बहुत स्वागत है आपका, धन्यवाद सर हमें समय देने के लिए और बहुत बहुत बधाई आपको। बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस आई है कंपनी की, ऑलराउंड परफॉर्मेंस हर एक लेवल पर। सबसे पहले शुरुआत रेवेन्यू से करता हूं सर, 90% और मेरे ख्याल से पहली तिमाही ये होगी जहां आपने तीन डिजिट में 100 करोड़ पर पहुंचे, right sir, if I am not wrong?
That is right. मतलब लास्ट ईयर भी एक फोर्थ क्वार्टर में था, बट या बिग अचीवमेंट।
जी तो तो सर बताएं, स्ट्रॉन्ग रेवेन्यू परफॉर्मेंस के पीछे क्या ट्रिगर्स रहे हैं सर?
तो एक ये तो एक ऑर्डर बुक पोजीशन हमारा 1500 करोड़ से ज्यादा था, ये एग्जीक्यूशन हो रहे हैं ऑर्डर्स, सो ये ये एक्सपेक्टेड था और you know हमने ये क्वार्टर का, ये साल का टारगेट 450 करोड़ का दिया था, हमको लगता है हम आसानी से पार कर पाएंगे वो टारगेट।
वंडरफुल, पूरे साल भर के लिए 450 करोड़ से ऊपर का रेवेन्यू। ऑपरेटिंग प्रॉफिट और ऑपरेटिंग मार्जिन दोनों बहुत स्ट्रांगली इंप्रूव होकर आए। ये ऑपरेशनल परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट होने के पीछे के कारण क्या है सर?
एक तो देखिए हमारा ये थोड़ा स्प्रेड हो, ईयर ओवर एक्सपेंडिचर स्प्रेड होता है, तो इसमें ऑपरेटिंग लिवरेज की वजह से थोड़ा ज्यादा आ गया प्रॉफिट, बट ओवरऑल हमने गाइडेंस यही दिया है कि 25% पैट मार्जिन रहेंगे कम से कम और एबिटा मार्जिन 35 मार्केट के परसेंट के इर्द गिर्द रहेंगे।
लेकिन आ, इस बार 43% आए तो क्या 43% मेंटेनेबल है या थोड़ा सा आ, मुश्किल रहेगा?
हम हमने कहा कि लॉन्ग टर्म में 35% हो जाएगा वो।
ओके ओके अच्छा सर, एफ आई ट्वेंटी फाइव के लिए आपने गाइडेंस दिया था कि लगभग 900 करोड़ की टर्नओवर आप करेंगे, राइट?
हाँ जी।
सेल्स 900 करोड़ के आसपास पहुंचनी चाहिए, आ, क्या उस पर कायम है सर?
नहीं, एकदम वी आर वेरी कॉन्फिडेंट कि वो again again ऑर्डर बुक पोजीशन है हमारे पास और वो एग्जीक्यूट कर पाएंगे, हमारी हमारा कॉन्फिडेंस है वो, तो लगता है कि जाएगा वो टारगेट।
हम्म लवली, तो यानी कि अगले साल सेल्स आपकी इस साल से डबल हो ही जाएगी आराम से, राइट सर?
जी।
बिल्कुल। अच्छा, अब ये बताएं सर कि आ, ओवरऑल तीन साल के व्यू के लिहाज से जरा समझाएं कि किस तरह की ग्रोथ, किस तरह के रेवेन्यू, प्रॉफिट वगैरह आप टारगेट करके चल रहे हैं।
नहीं, हमने दिया है कि ये कैगर हमारा 50% रहना चाहिए कम से कम, compounded annual growth rate. So लगता है कि वो ग्रोथ रेट हम अचीव कर पाएंगे। तो
अभी ऑर्डर बुक कितनी है और इस इस क्वार्टर में कितने नए ऑर्डर्स मिले हैं?
अब इस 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 क्वार्टर में ज्यादा नहीं मिले हैं, ये ये इनएक्टिव क्वार्टर रहता है यूजुअली, थर्ड क्वार्टर क्वार्टर में ज्यादा ऑर्डर्स आते हैं।
अच्छा, हम्म
वैसे अभी ऑर्डर पोजीशन चौदह सौ करोड़ है।
ओके, चौदह सौ करोड़ के आसपास की आपकी ऑर्डर बुक है। आपके फंड जुटाने को भी बोर्ड ने थोड़ी सी अप्रूवल दी थी, हजार करोड़ रुपए तक का आप फंड जुटा सकते हैं। किस तरह का प्लान है, इक्विटी है, डेट है और उसका यूज क्या करने वाले हैं सर?
जी, ये एक्चुअली हम जैसे काफी डेढ़ दो साल से हम बता रहे हैं शेयरहोल्डर्स को कि अगर अच्छी एक्विजिशन अपॉर्चुनिटी आएगी तो हम खरीदेंगे। तो अभी भी actually we are looking for good opportunities, but हमको ये time to take shareholder approval, board approval, shareholder approval हम कम करना चाहते थे वो, इसलिए हमने एनेबलिंग प्रोविजन लिया है ये। तो ऐसे आ, कुछ इन्वेस्टमेंट के लिए कोई आइडेंटिफाई नहीं हुआ है, अभी बातें चल रही हैं काफी कंपनियों से इंडिया में, ओवरसीज। सो ये प्रोविजन, एनेबलिंग प्रोविजन रेडी करके रखें, अगर जरूरत पड़े तो पैसे जल्द से जल्द रेज कर पाए।
परफेक्ट। अच्छा सर, एक चीज और बताएं कि कितना रेवेन्यू आपका अभी डोमेस्टिक मार्केट से आ रहा है, कितना एक्सपोर्ट से और आगे आ, क्या प्लान है?
तो देखिए, ऑलमोस्ट स्प्लिट तो हमारा है for about 40% and 60% है ऑर्डर बुक का पोजीशन का। सो हमारा ideally we would like to go exports का, हमको लगता है कि एक्सपोर्ट्स का भी ग्रोथ बहुत स्ट्रांग होने वाला है, गिवन कि डोमेस्टिक का भी ग्रोथ बहुत होगा, बट हमको लग रहा है कि एक्सपोर्ट्स में we will be getting more orders and अगले साल और अगले दो तीन साल में एक्सपोर्ट बहुत स्ट्रांग हो जाएगा।
ओके, अच्छा सर, जो आपके दो सेगमेंट है, ट्रेनिंग सिमुलेटर्स और साथ ही एंटी ड्रोन, दोनों में किस तरह की ग्रोथ है और ज्यादा ग्रोथ कहां पर है, ज्यादा मार्जिन कहां बेहतर है?
जी, तो देखिए मार्जिन्स और ग्रोथ, मतलब मार्जिन्स तो डेफिनेटली सिमुलेटर्स में ज्यादा है, एंटी ड्रोन में क्योंकि अभी एंटर किया हम, थोड़े कॉम्पिटिटिव मार्केट है उसमें थोड़ा कम है, बट अभी हम अभी ऑलमोस्ट ऑर्डर सिक्सटी फोर्टी के तरफ, sixty percent order book position जो है वो सिमुलेटर्स का और forty percent anti drone systems का है। और हमको ग्रोथ लगता है कि एंटी ड्रोन में तो बहुत ज्यादा होने वाली है, बट you know simulators में भी ये पता नहीं सडनली बिकॉज ऑफ ये यूक्रेन वॉर और मिडल ईस्ट में और आर्मेनिया में जो वॉर्स हुए उसकी वजह से सबको यही लग रहा है कि हम प्रिपेयर प्रिपेयर्डनेस पे फोकस कर रहे हैं, कंबैट रेडीनेस के ऊपर। दूसरा है ड्रोन का थ्रेट, ड्रोन का थ्रेट को कैसे काउंटर करें, तो वो एक स्वीट स्पॉट में है जो फॉरेन कंट्रीज ये भी in addition to training equipment there वो काउंटर ड्रोन सिस्टम भी पूछ रहे हैं। तो ये ये सबसे ज्यादा डिमांड वाले प्रोडक्ट्स हैं आज वर्ल्ड डिफेंस मार्केट।
तो ये है, ये आपके लिए आगे का आउटलुक। अशोक सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय दिया आपने, नतीजों पर और आगे के आउटलुक पर विस्तार से बातचीत की और एक बार फिर से आपको दमदार रिजल्ट पर बहुत बहुत बधाई sir. Thank you so much.